नमस्कार दोस्तों, PET POOJA RECIPES में मैं पूजा एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। और आज इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं राजस्थान की बेहद सुप्रसिद्ध तीखी चटपटी लहसुन और लाल मिर्च की चटनी, जो कि शादियों और पार्टियों की जान होती है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, पर उससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का लाल बटन ज़रूर दबाएँ और साथ ही जो पास में बेल का आइकन है उसको भी प्रेस कर दें और ऑल का ऑप्शन ऑन कर दें। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले इसकी सामग्री हम देख लेते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने 250 ग्राम मोटी वाली लाल मिर्चें ली हैं और खटाई के लिए तीन नींबुओं का रस हम निकाल लेंगे। इसके साथ ही क्योंकि lasan ki chatni बन रही है तो छिला हुआ लहसुन हमें चाहिएगा एक बड़ी कटोरी, और अगर मुट्ठी के हिसाब से हम इसको देखेंगे तो दो से ढाई बड़ी मुट्ठी छिला हुआ लहसुन हमें चाहिएगा, क्योंकि lasan ki chatni है तो इसमें garlic फ्लेवर ही प्रोमिनेंट रहेगा। तो ये देखिए ढाई मुट्ठी लहसुन की कलियाँ हमने यहाँ छील के तैयार कर ली हैं और मिर्ची, नींबू और लहसुन हमारा रेडी है। तो चलिए अब मिर्चों को हम काट लेते हैं। इसके लिए यहाँ देखिए मैंने मिर्चों को डंठल हटा के बीच में से चीर के इनके बीज इस तरह से निकाल के तैयार कर लिया है। तो मिर्चें हमारी रेडी हैं। अब हम मिक्सी का ग्राइंडिंग वाला जार लेंगे और उसमें सबसे पहले हमारी बीज निकाली हुई लाल मिर्चें इसमें डाल देंगे। तो ये मिर्ची हमने ऐड कर दी है और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे छिला हुआ लहसुन हमारा। तो ये सारा लहसुन हम इसमें ऐड कर देते हैं और इसके बाद हम इसमें डालेंगे अदरक। तो तकरीबन एक से डेढ़ इंच बड़ा अदरक का टुकड़ा मैंने धो के अच्छे से छील लिया है और उसके बाद इस तरह से मोटे-मोटे टुकड़े हम इसके और काट लेते हैं, जिससे कि मिक्सी में ये अच्छे से पीसा जा सके। अब जार का ढक्कन हम लगा के बंद कर लेते हैं और इसकी हमें पीस के चटनी तैयार करनी है। बिल्कुल इस तरह का फाइन पेस्ट हमें बना के रेडी करना है। ये देखिए यहाँ मैंने स्पैचुला से इसे नीचे दबाते हुए ग्राइंड किया है। इसी स्पैचुला से आप इसे नीचे दबाते जाएँ। इसमें पानी हमें नहीं डालना है, बिल्कुल बिना पानी के मिर्ची, लहसुन और अदरक को हमने इस तरह से फाइन पीस के तैयार कर लिया है। तो यहाँ चटनी हमने पीस के रेडी कर ली है। चलिए अब इसके तड़के की हम तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए यहाँ कढ़ाई को हमने गैस पे चढ़ा दिया है और उसके बाद उसमें डाला है एक छोटी कटोरी तेल। इस तेल को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। थोड़ा सा तेल इसमें ज़्यादा लगेगा क्योंकि चटनी को हमें स्टोर करना है, तो तेल इसमें अच्छी मात्रा में होना चाहिए। उसके बाद इसमें आधा चम्मच हम ज़ीरा डाल देते हैं और इस ज़ीरे को अच्छे से स्प्लटर करके गोल्डन ब्राउन कर लेंगे हम। क्योंकि lasan ki chatni बन रही है तो हम चाहते हैं कि garlic फ्लेवर इसमें प्रोमिनेंट रहे, तो इसमें ज़ीरे के अलावा और कुछ भी नहीं डालेंगे। और जब इस तरह से जीरा भुन के हमारा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो जो मिक्सी में हमने लाल मिर्च, लहसुन और अदरक का पेस्ट बिल्कुल फाइन पीस के रेडी किया था, वो पेस्ट हम इसमें सारा ऐड कर देंगे। तो ये देखिए इस तरह से मिक्सी से सारा पेस्ट हम इसमें डाल देते हैं।
इस तरह से सारा के सारा पेस्ट इसमें ट्रांसफ़र कर देती हूँ मैं। और अब इस ऑयल में हमें लहसुन के कच्चेपन के चले जाने तक इस पेस्ट को अच्छे से भून लेना है। यहाँ ये स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है कि लहसुन को हमें बढ़िया ऑयल में भून के तैयार करना है। तो इस तरह से हिला के हम एक बार पूरी तरह से तेल में इस चटनी को कोट कर लेंगे। इस तरह से चम्मच हम लगातार चलाते जाएंगे और हिलाते हुए हमें इस चटनी को इसमें अच्छे से फ्राई करना है, जिससे कि लहसुन का जो रॉ फ्लेवर है, जो कच्चापन है, वो भुन के यहाँ बिल्कुल चले जाना चाहिए। तो किनारों से भी हम इसे इस तरह से स्क्रेप करते रहेंगे और लगातार हिलाते हुए इस चटनी को हमें इस तरह से मीडियम फ्लेम पे भून लेना है। और जब यहाँ चटनी हमारी फ्राई हो रही है तब हम इसमें नमक डाल देंगे तीन चौथाई चम्मच। नमक यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा मात्रा में पड़ेगा। मैं हमेशा अपने अचार और चटनियों के वीडियो में आपको बताती हूँ कि अचार और चटनी में नमक की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा रखें। साथ ही तीन चौथाई चम्मच ही हम इसमें डाल लेंगे हल्दी पाउडर, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। और डेढ़ चम्मच इसमें जाएगा पिसे हुए धनिए का पाउडर। तो ये आधा चम्मच धनिया हम इसमें और डाल देते हैं और उसके बाद सारे सूखे मसालों को एक बार हिला के चटनी में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ गैस की आंच हमने अभी भी मीडियम रखी है और मीडियम आंच पे हमें लहसुन और सूखे मसालों को अच्छे से भून लेना है, जिससे कि पिसे हुए धनिए का कच्चा फ्लेवर, जो रॉ स्मेल है, वो भी हमारी चटनी से अच्छे से चली जाए। तो इस तरह से लगातार पलटा चलाते हुए हमें इसे भून लेना है और तीन से चार मिनट मीडियम फ्लेम पे भूनने के बाद आप देखेंगे कि चटनी इस रंग की हो जाएगी। ये देखिए, किनारों में से इसमें तेल छूट के अलग हो गया है, पानी इसका काफ़ी रिड्यूस हो गया है और बहुत बढ़िया कलर आ गया है इसका। जब लाल मिर्च इस तरह से ऑयल में हम फ्राई करते हैं तो देखिए कितनी बढ़िया रंगत इसमें आ जाती है। और यहाँ हमने ताज़ी लाल मिर्चों का इस्तेमाल किया है तो चटनी हमारी कितनी बढ़िया बन के तैयार हो रही है। ये देखिए, इस तरह से किनारों में से भी आप इसको स्क्रेप करते रहें और ऑयल आप देख रहे होंगे किनारों में से छूट के अलग हो गया है। तो मिक्सी को धो के एक बार उस पानी का छींटा हम इसमें एक बार फिर से दे देते हैं और हिला के चटनी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद दो से तीन मिनट के लिए धीमी आंच पे इसको हम पकने देंगे। पलटा इस तरह से हम इसमें लगातार चलाते रहेंगे। पानी डाल के एक बार और पकाने से क्या होगा कि अगर कहीं भी लहसुन या धनिया जो है हमारा हल्का सा कच्चा है तो वो इस तरह से पकाने से पूरी तरह से अच्छे से भुन जाएगा और चटनी का स्वाद बहुत अच्छा हो जाएगा। तो अब इसमें लिड लगा के हम दो मिनट के लिए इसको धीमी आंच पे पकने देते हैं और दो मिनट बाद ढक्कन हटा के हम इसको चेक करते हैं। ये देखिए, बहुत बढ़िया चटनी हमारी पक के तैयार हो गई है। किनारों में से ऑयल आपको अलग छूट के दिखता हुआ दिख रहा होगा। तो इस तरह से हिला के हम एक बार इसको मिक्स करके चेक कर लेते हैं। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया रंगत आई है क्योंकि हमने इसमें ताज़ी लाल मिर्च डाली है और भूनने के बाद इसका कलर बहुत ही अच्छा हो गया है। तो चटनी हमारी लगभग रेडी है। अब इसमें खटाई के लिए हम डालेंगे उन तीन नींबुओं का रस, जिसको हमने अलग से निकाल के रख लिया है। तो नींबू का रस हमने ऐड कर लिया है। इसको भी हिला के चटनी में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। नींबू से एक तो खटाई का स्वाद बहुत अच्छा आ जाएगा, साथ ही चटनी के प्रिजर्वेशन का भी काम करेगा नींबू। और राजस्थान में ट्रेडिशनल तरीके से इसमें काचरी डाली जाती है। अगर आप राजस्थान में रहते हैं और काचरी पाउडर आपको अवेलेबल है तो आप इसमें काचरी का पाउडर डाल सकते हैं और नींबू नहीं है तो आप इसमें आमचूर का पाउडर भी डाल सकते हैं। तो यहाँ नींबू को हमें हिला के अच्छे से मिक्स कर लेना है और मीडियम फ्लेम पे एक मिनट के लिए नींबू हम पका लेंगे। एक मिनट से ज़्यादा नींबू को नहीं पकाना है। तो इस तरह से लगातार हिलाते हुए इसको मीडियम फ्लेम पे हम एक बार मिक्स भी कर लेते हैं और देखिए कितनी बढ़िया चटनी हमारी बन के तैयार हो गई है। आपको ऑयल किनारों में से छूट के अलग होता हुआ दिख रहा होगा, खटाई चटनी में बढ़िया लग गई है। तो बस गैस को हम कर लेते हैं बंद और इसको कांच के किसी भी एयरटाइट जार में आप बंद करके एक सप्ताह के लिए फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट चटनी लगती है ये और इस चटनी को आप बहुत ही तरीकों से अपने खाने में यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल मल्टीपर्पज़ चटनी है। आप चाहें तो दो ब्रेड के स्लाइसेस के बीच में इस चटनी को ऐसे ही लगा के खाएँ या वेजिटेबल सैंडविचेस में आप इसे एज अ Schezwan chutney use कर सकते हैं। आप रोटी के ऊपर इस चटनी को फैला के रोल बना के रोटी रोल बना सकते हैं। पराठे के साथ एज अ साइड डिश आप इसको खा सकते हैं। काठी रोल्स में स्प्रेड के रूप में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। घर में कई बार ऐसा होता है कि रस्से वाली, तरी वाली सब्ज़ी किसी को पसंद नहीं आ रही है तो फ्रिज में से इस चटनी का एक चम्मच आप निकाल के उस सब्ज़ी में मिक्स करके सब्ज़ी गर्म करके सर्व कीजिए, उस सब्ज़ी का स्वाद बिल्कुल बेमिसाल हो जाएगा। तो बहुत ही मल्टीपर्पज़ यूज़ है इस चटनी का, आपके फ्रिज में ये ज़रूर होनी चाहिए। तो बस आप ज़रूर ट्राई कीजिए रेसिपी और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो के नीचे लाइक का थम्स अप ज़रूर दबाएँ, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, कमेंट करें और अच्छा खाना इसी तरह बनाते रहें।